क्या आप भी परेशान हैं मेरी तरह dark circle से, डार्क स्पॉट से एंड माउथ के अराउंड जो ब्लैक ब्लैक हो जाता है उससे? तो घबराने की कोई बात नहीं है, सिर्फ और सिर्फ ये वीडियो आप ही के लिए है एंड बहुत ही अमेजिंग इंग्रेडिएंट्स है जो कि आपको आपके किचन में ही इजीली मिल जाएंगे। उससे हम फेस पैक बनाने वाले हैं एंड ट्रस्ट मी, इसे लगाने से आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा लाइट एंड ब्राइटन होगी, Hyperpigmentation दूर होगा, आपकी स्किन की टैनिंग हटेगी एंड बहुत ही ग्लोई एंड सॉफ्ट स्किन आपको मिलेगी। तो चलिए फटाफट जानते हैं वो मैजिकल फेस पैक क्या है। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है वन potato, जी हाँ आलू जो सब्जियों का राजा है एंड हम सभी के घर में आपको इजीली मिल जाएगा। अच्छे से वॉश करके इसे पील ऑफ करके इस तरीके का कद्दूकस कर लेंगे एंड कद्दूकस करने से ये होगा कि इजीली जो इसका जूस है वो हम निकाल सकें। एंड जो आलू का रस होता है, जूस होता है, ये आपके अंडर आई पफीनेस को सूथिंग करता है, ये रिड्यूस करता है डार्कनेस को, इसमें मॉइस्चर होता है एंड ये आपके Hyperpigmentation को भी दूर करता है। Then हमने इसमें ऐड किया है one tablespoon rice flour, चावल का आटा। ये आपकी स्किन को वाइटन करता है एंड डार्क स्पॉट को रिड्यूस करता है। ऑलरेडी इसके ऊपर भी मैं कितनी सेपरेट वीडियो बना चुकी हूँ। Then इसमें हमने ऐड किया one tablespoon gram flour, बेसन। एंड बेसन हम जानते ही हैं कि बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग आपकी स्किन के लिए टैन को रिमूव करता है। Then इसमें हमने पिंच ऑफ turmeric, कस्तूरी turmeric का मैंने यहाँ पे यूज़ किया, हल्दी। तो इन सभी इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिक्स करने के लिए यहाँ पे मैंने यूज़ किया है raw milk का। इसे फेस पैक ताकि ईजिली बन जाए। आप जो है बॉयल मिल्क भी ले सकते हैं एंड मिल्क में भी लैक्टिक एसिड होता है जो आपकी स्किन को लाइटन ब्राइटन करता है, स्मूथ करता है, आपके टेक्सचर को इम्प्रूव करता है। अच्छे से मिक्स करने के बाद आपका फेस पैक बिल्कुल रेडी है। तो फेस पैक लगाने से पहले आप मेरी स्किन देख सकते हैं, मतलब काफ़ी ज़्यादा डर लग रही है एंड dark circle भी मुझे नज़र आ रहे थे, माउथ के अराउंड भी मुझे टैनिंग लग रहा था and black heads white heads भी आपके इससे रिमूव होते हैं। तो ओवरऑल जो है कुछ इस तरीके की अभी कंडीशन थी, तो मैंने सोचा क्यों ना फटाफट अपना फेस पैक रेडी किया जाए। एंड ये लगाने से पहले अपने फेस को एंड हाथ को अच्छे से क्लीन करके ही कोई भी फेस पैक आप अप्लाई करें। तो यहाँ पे आप हाथ से भी अप्लाई कर सकते हैं एंड ब्रश से भी लगाना चाहें आप लगा सकते हैं। तो पहले जो है मैं सिंगल लेयर मतलब सिंगल कोट अप्लाई करती हूँ। Then उसके बाद जो है उसको थोड़ा सा थिक करके जो है मैं डबल ट्रिपल लेयर कर लेती हूँ अप्लाई। इससे ये होता है कि जो काफ़ी अच्छी तरीके से आपकी जो स्किन है उसमें फेस पैक लग जाता है। इसमें हमने राइस यूज़ किया है तो ज़्यादा आपको जो है अपनी स्किन से छेड़छाड़ नहीं करनी है, स्क्रबिंग वगैरह ज़्यादा नहीं करना है क्योंकि उससे रैशेस हो सकते हैं। तो अभी मैंने अंडर आई एरिया में नहीं लगाया है। जब मैं फेस पैक उतारने वाली होती हूँ दस से पंद्रह मिनट तक आपको लगे रहने देना है। उसके बाद जब हम फेस पैक रिमूव करते हैं तभी मैं अपने अंडर आई एरिया में भी लगा लेती हूँ, क्योंकि ये एरिया बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव है एंड हम ज़्यादा देर तक कुछ भी नहीं रख सकते हैं, वरना रिंकल्स की आपको समस्या हो सकती है।
एंड face pack जब भी आप कोई भी अप्लाई करते हैं तो डायरेक्ट जो है आपको इस तरीके के रगड़ के मतलब नहीं करना है क्लीन। बाउल में पानी लेके हाथ को गीले करके सर्कुलर मोशन में काफ़ी अच्छे तरीके से, जेंटल तरीके से आपको अपना फेस क्लीन करना होता है ताकि आपकी स्किन पे कोई भी रैशेस ना आए। तो काफ़ी अच्छे तरीके से फेस को वॉश अप करेंगे। देन आप देख सकते हैं फर्स्ट वॉश में ही आपको रिज़ल्ट दिखना स्टार्ट हो जाएंगे। एंड थोड़े से इनके जो इंग्रेडिएंट्स है वो आपकी आंखों में भी जा सकते हैं, जैसे कि अभी मेरे चले गए थे, I don't know rice flour था या बेसन का था, डोंट नो, बट कोई घबराने वाली बात नहीं है। आप जो है अच्छे तरीके से वॉश करेंगे वो चला जाएगा easily. And yes, see the glow. First time आप इस रेमेडी को यूज़ करेंगे तो आपकी स्किन आपको काफ़ी ज़्यादा ग्लोई नज़र आएगी। बट यस, आपको ज़्यादा खुश नहीं होना है क्योंकि अभी लास्ट स्टेप बाकी है, वो है मॉइस्चराइज़र का। क्योंकि हमने यहाँ पे rice flour का यूज़ किया या कोई भी फेस पैक आप यूज़ करते हैं उसके बाद आपकी जो स्किन है वो आपको थोड़ी सी ड्राई फील हो सकती है, खिंची खिंची फील हो सकती है, तो घबराने वाली कोई बात नहीं है। आपको बहुत ही अच्छे तरीके से मॉइस्चराइज़र अप्लाई करना है अपनी स्किन पे। तो यहाँ पे काफ़ी सारा मैं मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर रही हूँ एंड जो एक्स्ट्रा बचता है वो मैं अपने हाथों की बैक साइड में रख लेती हूँ, आई मीन लगा लेती हूँ, ताकि लास्ट में ये वेस्ट ना हो एंड मेरे हाथों में भी काफ़ी अच्छे से मॉइस्चराइज़र लग जाए। तो आपकी भी कोई ऐसी ट्रिक है तो मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए, कमेंट करके आप मुझे ज़रूर बताइए। एंड मॉइस्चराइज़र अप्लाई करते समय जो आपको जो है मतलब जो भी प्रोसेस आते हैं अच्छे तरीके से अपने फेस को मसाज करना होता है एक दो मिनट का ड्राई एरिया में। इससे ये होता है कि जो आपकी एजिंग ऑफ साइंस होते हैं, रिंकल्स होते हैं, वो भी दूर होते हैं। काफ़ी अच्छे तरीके से आपकी स्किन का ब्लड सर्कुलेशन भी हो जाता है। एंड जो है अपने हाथों को, कान को, गले को बिल्कुल भी मत भूलिएगा। देन उसके बाद आप देख सकते हैं आपकी स्किन आपको काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट नज़र आएगी। तो ये तो बाहरी एप्लीकेशन हो गया है, आपको इंटरनली भी हाइड्रेटेड रहना है, उसके लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना है। एंड एक दिन में एटलीस्ट आठ से दस गिलास पानी आप मिनिमम ज़रूर पीजिए। आप इस तरीके की बॉटल अपने साथ कैरी कर सकते हैं। इससे ये होता है कि आप बिल्कुल भी भूलेंगे नहीं पानी पीना। एंड उसके बाद मैं फटाफट बैठ गया आपके सामने वीडियो बनाने के लिए। आप देख सकते हैं स्किन काफ़ी ज़्यादा आपको निखरी खिली सॉफ्ट नज़र आएगी एंड हफ्ते में इसे आप दो से तीन बार अप्लाई कर सकते हैं। सो या गाइस, ये थी मेरी आज की वीडियो। आई होप आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आती है तो इसे लाइक कीजिए, चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कीजिए। ये टोटली फ्री है, कोई भी आपका चार्जेस नहीं लगेगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, stay safe, take care, love you all.